नमस्कार, क्रांती औरेसा में आपका स्वागत है। एक बार की बात है अकबर काफी देर ब्रह्मन के बाद ठक चुके थे। उनका विश्राम एक घने व्रिक्ष के नीचे हुआ, बीरबल भी वहां मौजूद थे। अकबर के हाथ में एक छड़ी थी जो बेहद ही मुल्यवान थी। अकबर ने जमीन पर एक रेखा खीची। मजाक बनाने के उद्देश से अकबर ने बीरबल से कहा, बीरबल तुम बिना मिटाएं इस रेखा को छोटी करके दिखाओ। बीरबल बुद्धी के धनी थे। उन्होंने पास रखी हुई एक लकडी को उठाया और अकबर द्वारा खीची गई रेखा के समानांतर एक बड़ी रेखा खीच डाली। अकबर को समझ में आ गया था, उसके द्वारा खीची गई रेखा बिना मिटाय चोटी हो गई थी। बीरबल ने जो रेखा खीची थी, वो अकबर द्वारा खीची गई रेखा से काफी बड़ी थी। अकबर बीरबल की सराहना करते हुए फिर बीरबल की बुद्धी की परीक्षा की योजना बनाने लगे।